दोस्तों, आठ नोटिफिकेशन रिलीज़ की गई है GST डिपार्टमेंट की तरफ से, नोटिफिकेशन नंबर 81 से 88 तक। नोटिफिकेशंस का क्या इम्पैक्ट पड़ेगा GST के ऊपर, स्मॉल टैक्स पेयर्स के ऊपर, क्या-क्या रूल्स प्रोविज़ो ऐड किए गए हैं और क्या बेनिफिट्स दिए गए हैं स्मॉल टैक्स पेयर्स को। सो, आज हम एक एक करके एनालाइज करेंगे हर एक नोटिफिकेशंस को, नोटिफिकेशन 81 से 88 तक। मैं रवि कुमार आप सबका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Ravi Ryan and associate में, जहां हम बात करते हैं फाइनेंस और टैक्स से related. So without wasting time let get started. तो दोस्तों, पहला नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन नंबर है 81 बार 2020, जो कि थ्री बी से रिलेटेड है। Section 97 of finance act 2019 number 2। दोस्तों आपको याद है फाइनेंस एक्ट जो है दो बार आया था 2019 में, तो उसका जो सेकंड सेकंड एक्ट फाइनेंस एक्ट आया था उसका सेक्शन 97 में ये अमेंडमेंट किया गया है कि सेक्शन 39, सेक्शन, दोस्तों सेक्शन 39 जो कि GST या थ्री बी से रिलेटेड है। तो now this concept is very much clear कि आज हम अभी जो इस नोटिफिकेशन 81 में हम बात करेंगे वो थ्री बी से रिलेटेड बात करेंगे, करेक्ट। 39 का प्रो, 39 का सब सेक्शन 1 ये बोलता है कि हर एक टैक्सेबल पर्सन को अपना थ्री बी फाइल करना मैंडेटरी है, करेक्ट। लेकिन उसमें ये प्रोविजो ऐड किया गया है, the provided that the government may on the recommendation of the council notify certain class of the registered person. Certain class of registered person की कैटेगरी में कौन आते हैं? अभी तक ये कैटे-, अभी तक ये, अ, लॉ में प्रोविज़न था कि हर एक टैक्स, स्मॉल टैक्सेबल पर्सन जिसकी टर्नओवर 1.5 करोड़ है वो अपना G S T R one quarterly file करेगा, और हर वो टैक्सेबल पर्सन जिसकी टर्नओवर 1.5 करोड़ से ऊपर है वो अपना G S T R one monthly file करेगा, जो कि अब लिमिट बढ़ के 5 करोड़ कर दी गई, जो भी हम आगे नोटिफिकेशन में आगे डिटेल में बात करेंगे। लेकिन अभी तक जो प्रोविज़न था वो 1.5 करोड़ तक का ही था टर्नओवर पे, कि कौन Quarterly फाइल करेगा कौन मंथली फाइल करेगा। तो ये प्रोविज़न ऐड किया गया। Who shall furnish a return for every quarter or part thereof subject to such condition and the restriction as may be specified therein. So दोस्तों नोटिफिकेशन नंबर 81 बार 2020 में ये किया गया कि हर एक taxable person, small taxable person जो कि अपनी थ्री बी Quarterly भी फाइल कर सकता है, यस एवरी क्वार्टर वो अपनी रिटर्न अपनी Quarterly भी फाइल कर सकता है। सेक्शन 39(1 का जो पुराना प्रोविज़न था जिसमें ये बोलते थे कि, अ, थ्री बी जो है मंथली फाइल करना है, लेकिन उसमें, उसमें जो प्रोविज़ो ऐड किया गया है नो, नोटिफिकेशन 81 के अकॉर्डिंग कि, अ, GST या थ्री बी जो है मंथ, अ, Quarterly भी फाइल किया जा सकता है। इसके सब सेक्शन 7 में भी मॉडिफाई किया गया है। देखिए सब सेक्शन 7 ये बोलता है every registered person who is required to furnish a return under sub section 1। अब अंडर सब सेक्शन 1 कौन सा है दोस्तों? सब सेक्शन 1, अ, जो कि अभी हमने पिछली स्लाइड में देखा, this one, sorry, This one, जिसमें हम ये बोलते हैं कि GSTR 3B आपको मंथ, मंथली फाइल करना है, करेक्ट। लेकिन इसके सब, सेक्शन, सब सेक्शन 7 में 2 जो प्रोविजो ऐड किया गया, provided that every registered person furnishing return under the proviso, under the proviso of, uh, sub section 1। Proviso कौन सा, जिसमें ये बोला गया है कि आप अपनी थ्री बी जो है मंथ Quarterly भी फाइल कर सकते हैं। सो कंडीशन ये है कि आप अपनी, अ, जो आउटपुट की लायबिलिटी डिस्चार्ज करते समय आपका जो सैनवेट बनता है आप उसका इनपुट लीजिए, उसके बाद जो आपकी लायबिलिटी बैलेंसिंग बचती है उसको आप अपने कैश लेजर के थ्रू, अ, पे, अम, पे कीजिए। लेकिन आपको ये रिटर्न Quarterly फाइल करनी पड़ेगी GSTR 3B small tax payer के केस में हम ये बात कर रहे हैं। अब करने, अब ये क्वेश्चन उठता है, द क्वेश्चन अराइज दैट कि, अम, क्या जो, अ, टैक्स, स्मॉल टैक्सेबल पर्सन अपनी थ्री बी जो है Quarterly फाइल करेगा तो क्या अपनी वो, अ, अ, टैक्स पेमेंट की लायबिलिटी क्या वो मंथली, अ, क्या वो गवर्नमेंट को टैक्स मंथली देगा? जी हाँ दोस्तों, आगे नोटिफिकेशन पे हम ये, ये, अ, बात करेंगे। जो नोटिफिकेशन आगे, अ, 81 से 88 जो रिलीज़ किया गया, इसमें ये भी बोला गया है कि आपको एज ए एडवांस टैक्स जो हम इनकम टैक्स में देते हैं वैसे ही आपको GST में भी एडवांस टैक्स मंथली देना पड़ेगा, लेकिन आप अपनी थ्री बी जो है आप Quarterly फाइल कर सकते हैं। तो दोस्तों क्वार्टर, अ, नोटिफिकेशन नंबर 81 में बस यही प्रोविज़न था कि बेस जो है नोटिफिकेशंस का, अ, जो मॉडिफाई किया गया जिसका बेस था CGST Act 39 जो कि थ्री बी से रिलेटेड है। थ्री बी से रिलेटेड बेस ये बोलता है कि आप अपनी स्मॉल टैक्सेबल पर्सन अपनी, अ, अ, जो थ्री बी की रिटर्न है Quarterly फाइल कर सकता है, बशर्ते जो, अ, प्रोविजो ऐड किए गए हैं उसको फॉलो करना है, ड्यू डेट के अंदर उसको अपनी सारी लायबिलिटी डिस्चार्ज करनी है, टाइमली रिटर्न फाइल करना है। तो, अ, नोटिफिकेशन नंबर 81 में इतना ही बताया गया है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नोटिफिकेशन नंबर 82। 82 के अंदर ये बोलता है दोस्तों एक नया प्रोविज़न ऐड किया जा रहा है जिसको हम कहते हैं इनवॉइसिंग, इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी। तो इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी की IFF क्या होता है दोस्तों, पहले तो आप ये समझने की कोशिश कीजिए। Common portal, GST common portal में ये फीचर फर्स्ट जनवरी 2021 से ऐड की जाएगी कि हर एक स्मॉल टैक्सेबल पर्सन को अपनी सेल का रिपोर्टिंग जो है thirteenth of, thirteenth of following month में GST कॉमन पोर्टल पे रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी, बशर्ते वो अपनी G, GSTR 1 जो है Quarterly भरेगा, लेकिन अपनी जो invoicing furnishing facility IFF के थ्रू अपनी बिलिंग की रिपोर्टिंग जो है क्वार्टर, पोर्ट, GST कॉमन पोर्टल पर third, every thirteen of following month में रिपोर्ट करेगा। इससे बेनिफिट ये होगा दोस्तों, जो इसका टैक्स, जो टैक्स रिसिपेंट है उसके टू ए में, अ, इनवॉइस रिफ्लेक्ट, अ, अ, फाइल करने के बाद उसके टू ए में अमाउंट रिफ्लेक्ट करने लगेगा और सामने टैक्स रिसिपेंट को अपनी टा-, टैक्स लायबिलिटी डिस्चार्ज करते समय बहुत ईजी होगा, कॉम्प्लिकेशंस कम हो जाएगी, क्योंकि जब, अम, अमाउंट उसके टू ए में रिफ्लेक्ट होगा तो अपनी लायबिलिटी सेट ऑफ करके डिस्चार्ज, अपनी आउटपुट की लायबिलिटी डिस्चार्ज कर सकता है। तो इसका मेन बेनिफिट ये है, जो ये कॉम्प्लिकेशंस बनी हुई है कि स्मॉल टैक्सेबल पर्सन जो अपनी Quarterly रिटर्न फाइल करते हैं और लार्ज टैक्स पे, अ, टैक्सेबल पर्सन जो अपनी मंथली रिटर्न फाइल करते हैं, उनको इनपुट लेने में बहुत, अ, सरदर्दी होती है या कॉम्प्लिकेशंस आती है, क्योंकि उन, अ, टू ए में अमाउंट रिफ्लेक्ट नहीं होता है। तो इस कॉम्प्लिकेशंस को कम करने के लिए invoice furnishing facility, अ, फर्स्ट जनवरी 2021 से ऐड की जा रही है GST कॉमन पोर्टल पे। ये मैंडेटरी नहीं है, ये ऑप्शनल है, लेकिन, अ, लेकिन स्मॉल टैक्सेबल पर्सन अगर इस फीचर्स का फ-, बेनिफिट उठा, उठाते हैं तो टैक्स रिसिपिटेंट को ये ब-, बेनिफिट बहुत ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि टू ए में अमाउंट उनको टाइमली रिफ्लेक्ट होगा, जिससे कि वो अपना इनपुट लेके अपनी मेन लायबिलिटी डिस्चार्ज कर सकते हैं। सेकंड प्रोविजो ये बोल, अ, ये है, अ, कि टू ए के अंदर उनको अमाउंट टाइमली रिफ्लेक्ट होगा। थर्ड प्रोविजो इसका थर्ड, अ, कंडीशन ये है, G S T R two A shall be available after the G S T R one file. अ, जो, अ, इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी के अकॉर्डिंग वो अब उनके टू ए में अमाउंट रिफ्लेक्ट होगा, वो उसका इनपुट ले पाएंगे। फोर्थ, अ, पॉइंट ये बोलता है quarterly G S T R three B file श-, अ, shall be use G S T P M T zero six. दोस्तों नया फॉर्म, अ, ये ऐड किया जा रहा है G S T P M T zero six, जिसके अंदर आप जैसे इनकम टैक्स में हम एडवांस टैक्स जमा करते हैं, वैसे ही आप अपनी, अ, मंथ, अ, GST की लायबिलिटी मंथली पे करेंगे। मंथली, यस सही सुना आपने, आप मंथली पे करेंगे, अ, G S T P M T zero six के अकॉर्डिंग। लेकिन आप जब, जब अपनी क्वार्टरली थ्री बी आप फाइल करेंगे, तब ये आप जो मंथली फाइल किया होगा अपने P M T zero six के थ्रू, उसको आप सेट ऑफ करेंगे और उसको सेटल करके अपनी फाइनल थ्री बी फाइल करेंगे। लेकिन गवर्नमेंट अपना पैसा नहीं छोड़ती दोस्तों, वो अपना जो है एडवांस टैक्स के थ्रू या GST advance payment monthly, अ, रि-, अ, रिसीव करेगी स्मॉल टैक्स पेयर से। फिफ्थ पॉइंट ये बोलता है दोस्तों कि, अ, first April next financial year से फाइनेंशियल ईयर, अ, ट्वेंटी वन, अ, ट्वेंटी टू के लिए अप्रैल, अ, 2021 से आपको एच एस एन कोड अपने इनवॉइस पर मेंशन करना जरूरी है। हर वो टैक्सेबल पर्सन जिसकी टर्नओवर 5 करोड़ से कम है, 4 डिजिट, अ, एच एस एन कोड अपने इनवॉइस पर, अ, मेंशन करेगा। हर वो टैक्सेबल लार्ज टैक्स पेयर जिसकी टर्नओवर 5 करोड़ से ऊपर है, वो 6 डिजिट एच एस एन कोड अपने इनवॉइस पर मेंशन करेगा। करेक्ट। ग्रुप 1 की कैटेगरी, ग्रुप 2 की कैटेगरी में कौन-कौन से स्टेट आते हैं जहां पर G S T R, three B file करने के लिए रियायत दी गई है। रियायत इन द सेंस जब, अ, नॉर्मल ड्यू डेट जो है थ्री बी फाइल करने की ट्वेंटी ऑफ फॉलोइंग मंथ है, लेकिन कुछ स्टेट्स में ग्रुप 1 की कैटेगरी के लिए स-, twenty second of, uh, following month और ग्रुप, अ, 2 की कैटेगरी में following, uh, twenty fourth of following month की, अ, ड्यू डेट रखी गई है। नोटिफिकेशन नंबर 83, 83 में दोस्तों ये बोलता है कि जी एस टी आर 1 की ड्यू डेट जो है, जो कि स-, जो पुराने नोटिफिकेशन नंबर थे 74 और 75 2020, उसका सुपर सेशंस, अ, वर्जन है नोटिफिकेशन नंबर 83। 83 के अंदर ये बोलता है हर वो का taxable person, large taxable person जो अपनी मंथली रिटर्न फाइल करता है, वो एवरी मंथ, अ, जो मंथली रिटर्न फाइल करते हैं वो इलेवेंथ ऑफ, अ, सक्सीडिंग मंथ में अपनी रिटर्न फाइल करेगा। करेक्ट। क्वार्टरली रिटर्न जो फाइल करते हैं वो every thirteenth of succeeding quarter अपनी रिटर्न फाइल करेंगे, ये उनकी ड्यू डेट है। इसके बाद जो भी, इसके बाद जो फाइल करते हैं वो डिफ़ॉल्ट और, अ, इंटरेस्ट पेनल्टी की कैटेगरी में शामिल किया जाएगा। जो ड्यू डेट, अ, डिफाइन की, की गई है नोटिफिकेशन 83 के अंदर, मंथली के लिए इलेवेंथ ऑफ सक्सीडिंग मंथ और, अ, क्वार्टरली रिटर्न्स के लिए थर्टींथ ऑफ सक्सीडिंग, अ, क्वार्टर। तो नोटिफिकेशन नंबर 83 के अंदर इतना ही डिस्क्राइब किया गया है।
Notification number 84, tax payer who has opt for quarterly return GSTR 3B, हर वो का, तो दोस्तों ये, अ, नोटिफिकेशन नंबर 84 जो है, अ, अ, लार्ज टैक्स पेयर के लिए नहीं है। लार्ज टैक्स पेयर की कैटेगरी का मतलब है हर वो टैक्सेबल पर्सन जिसकी टर्नओवर 5 करोड़ से ऊपर है, तो वो इस कैटेगरी से टो-, टोटली आउट है। वही taxable person, अ, स्मॉल टैक्सेबल पर्सन आएँगे जिसकी टर्नओवर 5 करोड़ या 5 करोड़ से कम है, तो उनके लिए ही ये, अ, नोटिफिकेशन नंबर 84, अ, जो है फ्रूटफुल है। कंडीशन क्या है? एग्जिस्टिंग, अ, सिस्टम ये बोलता है कि, अ, टर्नओवर अगर आपकी 1.5 करोड़ से 5 करोड़ है तो आप अपनी Quarterly रिटर्न भरेंगे। ये जो कि डीम्ड, अ, डीम्ड का मतलब है दोस्तों, क्वा-, आप जो रिटर्न भरेंगे वो अपने अकॉर्डिंग आप भरेंगे, भरेंगे Quarterly या मंथली, लेकिन सिस्टम उसको कैसे कैलकुलेट करेगा अपने पॉइंट ऑफ व्यू से, सिस्टम उसको कैसे, अम, अ, आइडेंटिफाई करेगा कि वो Quarterly रिटर्न है या मंथली रिटर्न, तो उस, अ, ये सिस्टम डीम्ड उसको, अम, डीम्ड ऑप्शन की कैटेगरी में रखा गया है। डिपार्टमेंट क्या, कैस, किस कैटेगरी में आपको रखेगा। अगर आपके टर्नओवर डेढ़ करोड़ स-, डेढ़ करोड़ है और आप अपनी, अ, रिटर्न जो Quarterly भरते हैं तो ड-, सिस्टम भी उसको Quarterly ही रिटर्न मानेगा, करेक्ट। अगर आपके टर्नओवर डेढ़ करोड़ स-, डेढ़ करोड़, अ, से ऊपर है तो आप उसको, आप जो, आपकी रिटर्न जो है मंथली जाएगी और सिस्टम भी उसको मंथली ही रिटर्न फाइल करेगा। अगर आपको दोस्तों Quarterly रिटर्न के अंदर ये ऑप्शन, ऑप्शन होता है कि आप अपनी, अ, अपनी रिटर्न Quarterly फाइल करें या मंथली फाइल करें, ये स्मॉल टैक्सेबल, टैक्सेबल पर्सन को, अ, रियायत दी गई है, ये उसको ऑप्शन दिया गया है कि वो अपनी रिटर्न Quarterly भी कर सकता है या फिर मंथली भी फाइल कर सकते हैं, कोई, अ, ऑप्शन है, करेक्ट। अगर वो ऑप्श-, अपना ऑप्शन चेंज करना चाहते हैं तो फिफ-, फाइव, फिफ्थ दिसंबर ट्वेंटी से लेकर थर्टी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी वन के अंदर वो अपना पोर्टल, कॉमन पोर्टल में जाकर अपना, अ, ये जो है ऑप्शन चेंज कर सकते हैं, monthly to Quarterly, Quarterly to Quarterly to monthly. लेकिन ये बात ध्यान रखा जाए कि ये जो है सिर्फ लार्ज टैक्सेबल, टैक्सेबल, अ, पर्सनस के लिए बात नहीं हो रही है, हर वो टैक्सेबल पर्सन जिसके टर्नओवर 5 करोड़ या 5 करोड़ से कम है उसके पास ही ये ऑप्शन है। तो नोटिफिकेशन नंबर, अ, 84 ये बोलता है। मूव करते हैं eighty four, uh, notification number 85। Notification number 85, tax payment for Quarterly GSTR 3B first and second month of quarter. दोस्तों जैसे अभी हमने पहले बात की है कि गवर्नमेंट अपना पैसा नहीं छोड़ती है, करेक्ट। थ्री बी आप फाइल करेंगे Quarterly, लेकिन क्या गवर्नमेंट अपना पैसा छोड़ देगी? नहीं। आप तो आपको जो है गवर्नमेंट का पैसा जो है, जैसे इनकम टैक्स में हम एडवांस टैक्स पे करते हैं, उसी तरह GST के अंदर आपको एवरी मंथ आपको अपने as a advance GST payment month करना पड़ेगा, मंथली करना पड़ेगा। और जब आप उसकी क्वा-, थ्री बी की Quarterly रिटर्न फाइल करेंगे तब अपनी, अ, जो है, अ, जो एडवांस पेमेंट आपने की उसको सेट ऑफ करके अपनी लायबिलिटी डिस्चार्ज करेंगे और अपनी थ्री बी फाइल करेंगे Quarterly, लेकिन पैसा आपको मंथली ही देना है। पहली कंडीशन ये है कि 35% of the tax liability if the proceeding GSTR 3B was on Quarterly basis. अगर आप Quarterly रिटर्न, अम, अ, अगर आप स्मॉल टैक्स, टैक्स पेयर हैं और आप अपनी रिटर्न Quarterly भरते हैं, अगर हम जैन फेब मार्च की बात करें 2021 की, तो आपका लास्ट, अ, प्रीसीडिंग क्वार्टर होगा आपका अक्टूबर नवंबर दिसंबर 2020, तो उसके अंदर जो आपकी टर्नओवर है उसका 35, अ, परसेंट आपको गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा जनवरी मंथ में, फिर फेब मंथ में और फिर ला-, final, uh, quarterly three B file आपको करना पड़ेगा। दोस्तों ये अगर एक छोटा सा एग्जांपल मैं आपको समझाता हूँ, हंड्रेड परसेंट की टैक्स लायबिलिटी होती है, अगर आप उसका तीन महीने में डिवाइड करेंगे तो एक महीने की लायबिलिटी होती है thirty three percent point three three, correct. अगर इसको राउंड, राउंड ऑफ किया जाए तो थर्टी थ्री या थर्टी फोर, तो गवर्नमेंट ने thirty five percent higher side में रखा है। इसका मतलब गवर्नमेंट इसको थर्टी परसेंट भी कर सकती थी, लेकिन गवर्नमेंट अपना पैसा नहीं छोड़ती दोस्तों, गवर्नमेंट बहुत चालू है, इसलिए उसने thirty five percent round figure में रख दिया कि, अ, स्मॉल टैक्सेबल पर्सन जो है अपना thirty five percent every month अपनी liability, uh, as a G S T advance pay करेगा और गवर्नमेंट के, अ, अपने कैश लेजर में, अ, जमा करके अपनी लायबिलिटी डिस्चार्ज करेगा और थ्री बी जो है क्वार्टरली फाइल करेगा। पैसा आपको मंथली ही जमा करना है, correct. Notification number 86, the, uh, uh, notification number 86 जो है दोस्तों, ये this is the repeal of the, uh, notification number 76 जो पहले आया था उसी का ये, uh, उसी का, uh, सप्रेस, uh, है। नोटिफिकेशन नंबर 76 डेटेड जो फिफ्टींथ अक्टूबर को आया था, prescribe the due date of the filing, uh, G S T R three B. Now since, uh, the same has been incorporated by thirteenth amendment, uh, G S T rule and the hence, uh, previous notification repealed कर दी गई है। मतलब उसी का अपडेटेड वर्जन है, 76 का अपडेटेड वर्जन है 86, तो इसके अंदर, अ, सारे फीचर जो हैं एटी सेवेंटी सिक्स के ऐड कर दिए गए हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नोटिफिकेशन एटी सिक्स, अ, सॉरी, एटी सेवन और एटी एट जो है ये G S T R three one, अ, G S T R three B और जी एस टी आर वन से रिलेटेड नहीं है। G S T notification eighty seven, अ, बार ट्वेंटी ट्वेंटी जो ये बोलता है कि जॉब वर्क से रिलेटेड है, जॉब वर्क से, वर्क से रिलेटेड है, जिसमें ये बोलता है the time limit for furnishing the declaration in form G S T I T C zero four in respect of goods dispatch to a job worker or received from a job worker during the period from July 20 to September 20 till 30th day of November तक अपनी रिटर्न जो है फाइल कर दें, जो कि जुलाई से सितंबर तक की ड्यू डेट जो है थर्टीएथ नवंबर तक अपनी रिटर्न फाइल कर दें G S T I T C zero four के अंदर। नोटिफिकेशन नंबर 87 जो कि जॉब वर्क से रिलेटेड है, जॉब वर्क से सी जी एस टी है कि वन फोर्टी से वन फोर्टी थ्री आप डिटेल में इसको पढ़ सकते हैं, अ, जिसके अंदर प्रॉ-, प्रॉपर डिटेल में ये, अ, दी-, बताया गया है कि जॉब वर्कर और प्रिंसिपल के बीच में क्या रिलेशंस है और कैसे वो अपनी लायबिलिटी डिस्चार्ज करते हैं गुड डिस्पैच करते समय। नोटिफिकेशन नंबर 88 जो कि लास्ट नोटिफिकेशन है, अ, ये, अ, turnover of, for e e invoicing से रिलेटेड है। यहाँ पर गवर्नमेंट ने थोड़ी सी रियायत दिखाई हुई है। अ, गवर्नमेंट ये बोलती है दोस्तों कि with effect from first January 21 से tax payer is required to prepare e invoicing, e invoice as per the rule 48(4 if turnover exceed पाँच, सॉरी, सॉरी, नोटिफिकेशन नंबर 88 ये बोलता है दोस्तों, with effect from, uh, first January to, uh, 2021, uh, tax, tax payer is required to prepare e invoice as per the rule 48(4 if turnover exceed 500 crore, अरे इट वाज अ 100 करोड़। पहले दोस्तों ये कंडीशन थी कि हर वो टा-, टैक्सेबल पर्सन जिसके ट-, टर्नओवर 100 करोड़ से ऊपर है, 100 करोड़ से ऊपर है, उसको ई इनवॉइसिंग जनरेट करने की ज़रूरत है, लेकिन अब उसकी टर्नओवर बढ़ा के 500 करोड़ कर दी है। इसका मतलब बहुत सारे जो हैं टैक्सेबल, अ, जो है, अ, टैक्सेबल पर्सन इस कैटेगरी से बाहर आ गए हैं। तो अभी जो रियायत दी गई है नेक्स्ट, नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर से जनवरी 21 से, वो जिसकी टर्नओवर 500 करोड़ या उससे ऊपर है उन्हीं के लिए इनवॉइसिंग जनरेट, अ, ई इनवॉइसिंग जनरेट करना है, और बाकी को अभी रियायत के अंदर, अ, छूट मिली हुई है। सो दोस्तों नोटिफिकेशंस यही थे। अ, अगले नोटिफिकेशन और अगले नई ताज़ा खबरों के साथ GST में क्या-क्या अपडेट आ रहे हैं और क्या-क्या मॉडिफिकेशंस चल रहे हैं, तो, अ, अ, इसी के साथ, अ, मैं आज का ये, अ, नोटिफिकेशन डिस्कशन यहीं पे क्लोज करता हूँ। नए पीपीटी नए डिस्कशन के साथ फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।